दोस्तों, चॉकलेट खाना किसे पसंद नहीं है, हर कोई चॉकलेट का शौकीन होता है, और अगर चॉकलेट भी किटकेट हो तो क्या कहना, आप सबने कभी न कभी किटकेट जरूर खाई होगी, लेकिन क्या आप जानते हो कि किटकेट कैसे बनती है, तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि फैक्टरी में किटकेट किस तरह बनती है, दोस्तों, किटकेट बनाने के लिए चीनी, दूद, मक्खन, मठा पाउडर, लेक्टोज, सोया लेसिथिन, पॉलीग्लिस्रॉल, गेहू का आटा, चीनी, तारका तेल, कोको, सोडियम, बाइकारबोनित, सोया लेस फिन, खमीर आदी सामगरी का उपयोग किया जाता है, इन सभी सामगरी को निश्चित मातरा में एक बड़े मिकसर में मिलाया जाता है, और अच्छी तरह मिक्स करके गाडा पेस्ट बनाया जाता है, इसके बाद लोप्रेशर के साथ अलग-लग पाइप से गुजारा जाता है फिर इस लिक्विट मिश्रंग को एक बड़े ड्रम के आकार के बरतन में खाली किया जाता है अब दूसरी मशीन से चॉकलेट वैपर रोलर पर आते हैं और चॉकलेट का पेस्ट इन वेपर पर गिरता है अब इन चॉकलेट वैपर की तीन से चार परत बना ली जाती है अग चॉकलेट को सुखाया जाता है अब इन तीन लेयर और चार लेयर चॉकलेट को रैपर में पैक किया जाता है और इस तरह किटकेट चॉकलेट तयार होकर बजार में पहुँचता है दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें